दोस्तों आज हमारा एक और नया प्रिप लोकल आग्रा में हम लोग जा रहे हैं क्यलाश मंदिर और वहाँ पर हम और आप मिलके करेंगे बक्ती भाव से महाकाल के दर्शन, महाधेव के दर्शन तो आईए चलते हैं दोस्तों केलाश मंदिर जाने के लिए आप आगरा इस बीटी से सीधा और आटो से या फिर आपके बैस खुद का वान है तो सीधे आप आगरा मतोर होते हुए सिकंद्रा होते हुए आप सीधा बाबा के दर्शन के लिए जाए सकते हैं जादा दूरी नहीं है एक बार आप ज चाहिए और धर्शन चरूर करिए हुए पिर्शन चरूर्डर के अज़落़ा इस फर आप कुछ उआलोर होते हुए आपS-2-3 बार आप झाल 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 हर महादेव चलाक मुंदिर का परिसर चालू हो गया है हम बहुत जल्दी हम लोग मंदिर के अंदर होगे यह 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 मंदिर परिसर में कूजा सामिक्री की दुगान प्रसाद की दुगान यहां पर आएं प्रसाद लें बाबा के दर्शन करें आए चलते हैं साथ में हर हर महादेव बाबा के दर्शन करने कि अपर कप से हैं कितने समय से हैं इसले 20 साल से भी आपको चुब नाम क्या है तारांज गुर्षवामी नाम है इनका और इसले 20 साल से वहान की आराद मावान की सेवा में का जीवन यह तक इत कर रहे हैं यह आप देख सकते हैं तरह तरह की थाली यहां पर है और एक थाली हम भी लेते हुए और मैं कोगा अगर आप आग रहा हैं तो आप केलाश मंदर जरूर आई है जो आपकी मनुकामना है वह ज़रूर पूरी करेंगे भगवान खैसाम है आचा है यह देखिया पत्ते भी दे देखिए प्रशाद देखाल लाएं यह हमाई लिए यह हमारी थाली त्यार हो चुकी है और भाईया मान गया है कि लोटके आप ले लिए पैसे आप लोटके देना और प्रशाद हम ले जाते होगे जूते चपल लिए उतार देते हैं मुझे पहन के सलें अभी घीला नहीं होगा चब भी आप आएं तो मंदर परिसर में जूते पहन के ना जाएं आप जूते भारी तार रहें यह जह सेगिए और हमारे केविल भाई मंदर के सब जाते हुए क्यों मंदर परिसर कांगर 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 को रफोड़ी माते हुए शिवो हम शिवो हम महादे वशंभू नमामी शमीशं अखंड़ं तचंड़ं रकल्बं तवेशं निर्वान रूपम महादेवशंबू नमामीशमीशं शिवोहं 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 करते हैं सिवोहं अनदर कुछ कोई आया हुआ है कि हां अच्ठा कौन दी मेंडम है क्या डाम है तो यह जब भी आए मंदर परेश्र में जो ते चाप भारी तॉने करपा करके यह मिराब आ आग रहे हैं अंदर बिल्कुल आप फोग करनी जा सकते हैं लेकिन अगर उतार तो याद अच्छा एगा पहले दिया लगाते हैं वह बहुत जरूरी है नमामी शमीशम हंडम तचंडम रकल्पम तवेशम निर्वान रूपम महा देवशम भू मामी शमीशम शिवाहं शिवाहं सिवाहं शिवाहं शिवाहं जो वह देखालक टक डर्द करने का दो जेसे तो बहुत कहांटेबत कि लिएateur कि पाड़ी हिए प्रतो कि आप्दिक श्ना परकल्त यह मंदर के मंदर परिसर आप देख रहे हैं यह मंदर बहुत ही प्राचीन है बहुत ही पुरातन है यह मंदर लगवग दस हजार साल से भी ज़्यादा पुराना है ऐसा कहा जाता है इस मंदर के इस्थापना स्वैम भगवान परश राम और उनके पिताश्री वसी जम्दगी ने की है जब वो लोग तपस्या करने भगवान भोलेनात को प्रसंद करने के प्रसंद किया जो प्रिकट हुए और उन्होंने इमंसा जाहिर की कि भगवान भोलेनात आप हमारे साथ चलिए भगवान सिम्ने का मैं तो वनका बासी हूँ आप कोई भी चीज़ यहां से ले लिजे मैं कणकण में वास करता हूँ मैं उसमें स्थापित हो जाऊंगा पारुशराम और उनकी पताशरी जब भहां से चले और भोलेनात ने कहा कि मैं अचलेशवर हूँ मैं एक वर जहां इस्थापित हो गया मैं नहीं हिलता तब से यह सिवलिंग यहांपर है और इस जगह को कहलार स्थाम के नाम से जाना जाता है तब से हजारों लाखों भक्त यहां पर आते हैं एक वार मेरे साथ मिलकर बोलिए हर हर महादेव पारल्या शारे हंद्धार्णिया बेट्टी थोड़ी कमबची है तो रहा मंदिर की तफारा भार चलते हैं और यह देखिए हर्मान जी इपाचाचाचाचाची यदिए है चाचाची यवन बते हैंटी है आप शाय काकची है यह आप देखकते हैं यमना तटकर फीन थोड़ा पानी पेरे चला था भी तोड़ा कम हुए है पानी शिवोहं शिवोहं महादेव शम्भू नमामी शमीशं अखंडं प्रचंडं रकल्पं प्रवेशं निर्वान रूपं महादेव शम्भू नमामी शमीशं शिवो हम शिवो हम शिवो हम शिवो हम शिवो हम महादेव शम्भू नमामी शमीशं शिवो हम शिवो हम शिवो हम शिवो हम ओम नमस्षिवाय ओम नमस्षिवाय शिवोहं शिवोहं महादेव शम्भू नमामी शमीशं अखंडं प्रचंडं प्रकल्पं प्रवेशं निर्वान रूपं महादेव शम्भू नमामी शमीशं शिवोहं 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 ओम नमस्षिवाय ओम नमस्षिवाय ओम नमस्षिवाय शिवोहं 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 महादेव शम्भू नमस्षिवाय ओम नमस्षिवाय शिवोहं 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 महादेव श आमी शमीशम अखन्डम प्रचन्डम